नमस्कार, जय सिया राम। हनुमान चालीसा के पढ़ने के कितने फायदे होते हैं। घर में झगड़ा, घर में बहुत बड़ा कलेश बना हुआ हो और बार बार घर में लोग बीमार पड़ते हों और अन्य जो परेशानी आने वाली हो, इसका सबका इलाज हनुमान चालीसा रामबाण इलाज। और हनुमान चालीसा को कैसे पढ़ें? हनुमान चालीसा पढ़ने से पहले दीपक, अगरबत्ती और फूल तो लोग चढ़ाते ही हैं, साथ में हनुमान जी को गुड़ और चना बहुत प्रिय है, तो हो सके तो ये आप हनुमान चालीसा पढ़ने से पहले आप हनुमान जी को चढ़ा दे चना और गुड़। उसके बाद हो सके एक बार या दो बार या तीन बार या पांच बार या सात बार या नौ बार या ग्यारह बार हनुमान चालीसा पढ़ें और इसका असर, इसका अनुभव आपको 45 दिन के बाद मिलना शुरू हो जाएगा। या प्रत्यक्ष आप देख सकते हैं, पर आपको नियम पूर्वक रूप से आपको इस तरीके से हनुमान चालीसा नियम रूप से पढ़ेंगे तो 45 दिन बाद जो अनुभव होता है किस प्रकार होता है। जैसे सपने में जोगी मिलना, या जहाँ पूजा स्थल होता है वहाँ पे काली वाली चूंटी या मूंगी इस तरीके से आना शुरू हो जाती हैं। और हनुमान जी हनुमान चालीसा पढ़ने के आप कोशिश करना शुरू करते हैं, जैसे आते हैं अगरबत्ती या दीपक प्रचलित करते हैं, उस समय से आपको हनुमान जी का जो चित्र होता है देखने के साथ आप आंखों में आंसू आना शुरू हो जाएगा। तो समझो कि हनुमान जी का प्रेम मिलना अब शुरू हो गया है। यही है अनुभव हनुमान जी का। और जो भाई बहन पहले से हनुमान चालीसा पढ़ रहे हैं और जिनको जो मैंने अनुभव बताया, जिनको जिनको इस तरीके का अनुभव आया है, डिस्क्रिप्शन में जीमेल नंबर पे आप हमें मेल कर सकते हैं कि इस तरीके का जो आपने बताए हैं, मतलब मैंने जो बताया हूँ आप लोगों को या अनुभव आप लोगों को मिला है, तो मुझे प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इससे और हनुमान जी के प्रेम बढ़ते हुए लोगों को लगेगा, हमें खुद को भी लगेगा, तो इससे हमें अच्छा भी लग जाएगा। तो आप प्लीज़ ज़रा बताने की कृपा करें। नमस्कार, जय सिया राम।